Hi, I am Dr. Palan और मैं हमारे ये Self-Hypnosis के इंट्रोडक्टरी कोर्स में आपका स्वागत करता हूँ। ये कोर्स मैंने दो पर्पस से बनाया है। एक तो हिप्नोसिस का जो साइंस है उसके बारे में मैं कुछ आपको प्रिलिमिनरी जानकारी देना चाहता हूँ, इंट्रोडक्शन देना चाहता हूँ इस विज्ञान की। और दूसरा, मैं आपको Self-Hypnosis का अनुभव देना चाहता हूँ। You will feel that, you will experience that self-hypnotic state of your mind and body. You know, हमारे जीवन की यात्रा में हम दोनों प्रकार की परिस्थितियों का सामना करते हैं, favourable and unfavourable. Unfavourable situation जब आती है, प्रतिकूल परिस्थिति जब आती है जीवन में, तो हमें संघर्ष होता है, हमें स्ट्रेस फील होता है, हमारे मन में एंजाइटी पैदा होती है या हम डिप्रेस हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं। और जब अनुकूल परिस्थिति आती है, फेवरेबल सिचुएशन होती है, तो वो हमारे लिए एक अवसर होता है, एक अपॉर्चुनिटी होती है हमारे विकास में आगे बढ़ने के लिए, ग्रोथ के लिए। और वहाँ पर हम हमारा फुल पोटेंशियल अनलॉक करना चाहते हैं, अच्छे से अच्छा प्रदर्शन करना चाहते हैं। तो ये दोनों जो परिस्थितियाँ हैं, इनमें हमें कुछ अनुकूलन करना होता है, कुछ परिवर्तन, कुछ ट्रांसफॉर्मेशन करना है हमारे विचारों में, हमारी भावनाओं में, हमारे व्यवहार के अंदर। अब ये बहुत आसान है जानना कि I require some change and what change I need, that also we know. But the real challenge is how to bring about that challenge. क्योंकि हमारे विचारों में, भावनाओं में, व्यवहार में परिवर्तन लाने के लिए हम मन में संकल्प करते हैं, we resolve. लेकिन रिजॉल्यूशन, अंडरस्टैंडिंग, ये सारे conscious mind के फंक्शन है। तो हमारी जो कोशिश है, एफर्ट्स है, वो conscious mind तक सीमित रह जाते हैं and we are not addressing the subconscious mind at all.
हमारे थॉट्स, फीलिंग्स एंड behaviour का नियंत्रण, उनका संचालन एक्चुअली subconscious mind करता है और उसको तो हम बिल्कुल एड्रेस ही नहीं करते हैं। तो सीखना हमें ये है कि कैसे हम subconscious mind के जो पोटेंशियल्स है, उसकी जो क्षमताएं हैं, उसका हम उपयोग करें। ये चेंज लाने के लिए हम सबकॉन्शियस को रीप्रोग्राम कर सकते हैं और इसके लिए जो बहुत इफेक्टिव टूल है वो है self hypnosis. Through self hypnosis we can approach our subconscious mind and create new healthy empowering programs in our subconscious mind. तो आइए हम देखते हैं कि ये कोर्स के अंदर हम क्या सीखने वाले हैं। In this introductory course, first I'll talk to you about human life. Human life के बारे में हम psychological point of view, spiritual point of view and neurological point of view, ये तीनों दृष्टि से हम हमारे मनुष्य के जीवन के बारे में कुछ बातें करेंगे। Then I'll give you some introduction about human mind, कि ये मन क्या होता है, हम जो सोचते हैं, हम जो एहसास करते हैं, हम जो एक्टिविटी करते हैं, कुछ कर्म करते हैं, हमारे थॉट्स, फीलिंग्स और behaviour ये किस तरह से होते हैं, ये बात करेंगे हम। फिर हम बात करेंगे मन के प्रोग्रामिंग के बारे में। सबकॉन्शियस का प्रोग्रामिंग करने के लिए हमें पहले उसको प्रिपेयर करना होता है, क्योंकि नॉर्मली तो सबकॉन्शियस ही conscious को गाइड करता है। हमें यहाँ रिवर्स करना है, conscious में से सबकॉन्शियस को कुछ नया प्रोग्राम देना है, तो उसको कैसे हम प्रिपेयर करें इसके लिए ये हम देखेंगे। और subconscious mind को प्रिपेयर करने के लिए जो टेक्निक है उसमें सबसे पहला स्टेप है ब्रीथिंग अवेयरनेस। माइंडफुलनेस मेडिटेशन भी कहते हैं। तो ये माइंडफुलनेस मेडिटेशन या ब्रीथिंग अवेयरनेस का मैं आपको एक्सपीरियंस कराऊंगा। Experientially you will learn it and बाद में आप उसकी प्रैक्टिस खुद भी कर पाओगे। उसके बाद मैं ये हिप्नोसिस के साइंस के बारे में कुछ आपको जानकारी दूंगा और उसके बाद हम स्ट्रेस एंड स्ट्रेस मैनेजमेंट के बारे में थोड़ा जानकारी लेंगे। What is stress, what is management of stress, ये हम समझेंगे।
इसके बाद subconscious mind जो हमने प्रिपेयर किया है उसके अंदर हमें क्या रखना है, what contents we are suppose to put in subconscious, वो कंटेंट्स के बारे में हम कुछ बात करेंगे। और बाद में मैं ये मन के बारे में न्यूरोलॉजिकल पर्सपेक्टिव से कुछ जानकारी आपको दूंगा। आजकल न्यूरोसाइंटिस्ट ये मन के बारे में काफ़ी एक्सप्लोर कर रहे हैं। ब्रेन में कुछ सर्किट होती है, कुछ सेंटर होते हैं विचार के, भावनाओं के, व्यवहार के, तो उन सेंटर्स को और उन सर्किट्स को हम देखेंगे। और आखिर में आपको एक Self-Hypnosis का अनुभव मैं कराऊंगा, जिसके अंदर आप Self-Hypnosis की जो स्थिति है उसको एंजॉय करोगे। तो इस तरह से ये वर्कशॉप में हम इतनी बातें सीखने वाले हैं। So now let us begin with human life. अध्यात्म शास्त्र में, स्पिरिचुअलिटी में ऐसे कहते हैं कि this human life is a pilgrimage for growth. ये विकास की यात्रा है। क्यों ऐसा कहते हैं? से जन्म से लेकर मृत्यु तक जिसको हम जीवन कहते हैं, लाइफ कहते हैं, लाइफ मीन्स रिलेशनशिप। जैसे ही जीवन शुरू होता है संबंध शुरू हो जाते हैं। तो we can say life is a series of relationships. और हर एक संबंध में बहुत सारी घटनाएं होती है, बहुत सारी परिस्थितियां पैदा होती है। स्पिरिचुअल साइंस ये कहता है कि मेरा संबंध जीवन में सात क्षेत्र में होता है। There are seven fields of relationship. कौन से है ये field? One is universal field of relationship, जहां मेरा संबंध ये पूरे विश्व के साथ होता है। सेकंड is social field, सामाजिक क्षेत्र है, जहां मैं मेरे समाज से जुड़ा हुआ हूं, मेरे पड़ोसियों से, मेरे दोस्तों से, अलग-अलग जो सोशल सर्कल से, इनके साथ मेरा संबंध है। मेरा संबंध है मेरे व्यवसाय के साथ, प्रोफेशनल फील्ड ऑफ रिलेशनशिप। तो मेरा जो ऑर्गेनाइजेशन है जहां मैं काम करता हूं, वहां के लोग, इनके साथ में मेरा संबंध बनता है। चौथा संबंध का क्षेत्र है पारिवारिक, family field, where I am connected with my family. मेरी पत्नी के साथ, मेरे बच्चों के साथ, माता-पिता के साथ, इनके साथ मेरा संबंध होता है, फैमिली के साथ। फिर संबंध के तीन और क्षेत्र बताए हैं।
शारीरिक क्षेत्र, मानसिक क्षेत्र एंड बौद्धिक क्षेत्र। In physical field I am connected with my body. मैं और मेरा शरीर, इनका भी रिश्ता है। मेरे मन के साथ मेरा रिश्ता है, मैं और मेरा मन और मेरी बुद्धि। I and I possess some intellect, ये दोनों का रिश्ता होता है। अब जहां पर रिश्ता बनता है, संबंध बनता है, वहां पर अपेक्षाएं पैदा होती है। In every relationship there will be expectations, to and fro expectations. You know, विश्व से मेरी अपेक्षा है कि हमेशा क्लाइमेट ठीक रहना चाहिए, ऋतु चक्र ठीक से चलना चाहिए, सुनामी न होने चाहिए, अर्थक्वेक न होने चाहिए, ऐसा हम चाहते हैं। तो ये यूनिवर्स चाहती है कि हम पोल्यूशन का ख्याल करें, कार्बन एमिशन का ख्याल करें, तभी तो universe can give us what we want from the universe. हमारा जो सामाजिक संबंध है उसमें भी एक्सपेक्टेशन होता है। I expect my neighbour to behave in a particular way with me, then the neighbours expect from me. मेरे दोस्तों के साथ, मेरे समाज के साथ जो अरस परस हमें कुछ अपेक्षाएं होती है। प्रोफेशन से हम कुछ सैलरी चाहते हैं, हम कुछ इनकम चाहते हैं, तो जो व्यवसाय है वो चाहता है कि हम हार्ड वर्क करें, हम सिंसियरली वर्क करें, ऑनेस्टली वर्क करें। परिवार से मेरी उम्मीदें हैं, I want my wife to behave in a particular way or my children to do certain things for me, while children and wife, parents, they have expectations from me. मेरे शरीर से मेरी अ-, अपेक्षाएं होती कि मेरा शरीर स्वस्थ रहे, हमेशा सुंदर दिखे, मेरे शरीर में एनर्जी हो, शक्ति हो। तो शरीर चाहता है कि मैं योग्य आराम दूं उसको, योग्य व्यायाम दूं और योग्य आहार दूं। Then only my body will give me what I want. Hmm? Similarly, I want my mind to be calm and cool, comfortable. I want happiness. I want confidence in my mind. I want compassion and love in my mind. ये सब मन की स्थिति मुझे चाहिए। Then my mind would want me to learn certain such things and train the mind like that. Hmm? And we want our intellect to be sharp and subtle.
तो शार्प एंड शटल इंटेलेक्ट के लिए मुझे योग्य नॉलेज देना है, योग्य ज्ञान देना है मेरी इंटेलेक्ट को। So there are to and fro expectations in all the 7 fields of our life. अब इनमें से कुछ अपेक्षाएं पूरी होती है, कुछ नहीं पूरी होती है। When my expectation is fulfilled, I feel happy. Hmm? वो मुझे मेरी सक्सेस दिखता है, वो मुझे फेवरेबल सिचुएशन लगती है। और जब नहीं होती है मेरी एक्सपेक्टेशन पूरी, तो मुझे वो अनफेवरेबल सिचुएशन दिखती है, मेरा फेलियर दिखता है, मैं दुखी हो जाता हूँ। तो जीवन के सातों क्षेत्र में कभी खुशी कभी गम ये होता रहता है। नाउ भगवत गीता में, शास्त्र में ये संदेश दिया गया है कि in success and failure you are suppose to perform action. जो भी सिचुएशन है, फेवरेबल है या अनफेवरेबल है, आपको कर्म करना है, perform action. But how? It is said that you perform action abandoning attachment, being steadfast in yoga and balanced in both the situations. Attachment को छोड़कर, बंधन को छोड़कर। अब बंधन किस बात का है? बंधन हमारी अपेक्षाओं की जिद का है। Insistence for fulfillment of my expectation, that binds us. So we need to grow out of that attachment. बंधन को छोड़कर योग में स्थिर होकर। Now here definition of yoga is given: evenness of mind, tranquility of mental composure while responding to any pair of opposite, that is known as yoga. Hmm, this is one of the definitions given in Bhagavad Gita. तो मन की समतुलित स्थिति के साथ हमें शांत और स्वस्थ मन से योग्य और परिपक्व प्रतिभाव देना है, जो भी परिस्थिति में हम है, चाहे वो फेवरेबल है चाहे वो अनफेवरेबल है। Hmm? So we need to give a thoughtful, appropriate and mature response to favorable and unfavorable situations with a balanced state of mind, with equipoise.
अब एग्जैक्टली यही बात साइकोलॉजिस्ट भी करते हैं। साइकोलॉजी में ये कहते हैं कि when we are facing some situation there will be some feeling, कुछ महसूस करते हैं हम, और वो जो फीलिंग है वही अगर हमारा एक्शन डिसाइड कर देती है तो वो इम्पल्सिव रिएक्शन हो जाता है। हम्म? इसको साइकोलॉजी में इमोशनल अप्रेजल कहते हैं। परिस्थिति का भावनात्मक मूल्यांकन हुआ। So I reacted out of anger, I reacted out of fear, और वो जो इम्पल्सिव रिएक्शन होते हैं वो हमारे लिए समस्याएं पैदा करते हैं, नुकसान करते हैं हमें। तो हमें जाना है इम्पल्सिव रिएक्शन से थॉटफुल मैच्योर रिस्पॉन्सेस के अंदर। सोच समझकर परिपक्वता से हमें प्रतिभाव देना है परिस्थिति को। इसके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है और वो स्टेप है noticing the thought process at the back of our feelings. As soon as we notice the thought process, सोच क्या चल रही है मेरे मन में, ये जैसे हम नोटिस करते हैं तो क्या होगा, ये परिस्थिति का पुनर्मूल्यांकन होगा और इसको साइकोलॉजी में कहते हैं कॉग्निटिव रीअप्रेजल। कॉग्निटिवली, थॉट से, विचारों से हम वो परिस्थिति को रीअप्रेज करते हैं and there our knowledge, our values, education and wisdom, everything is utilized. हमारी समझदारी होने के बावजूद, बहुत सारे विजडम होने के बावजूद हम रिएक्ट कर देते हैं सिचुएशन में, because generally we are habituated for emotional appraisal. तो वो हैबिट पैटर्न को तोड़ के हमें कॉग्निटिव रीअप्रेजल की प्रैक्टिस करनी होती है और अलग-अलग प्रकार की साइकोथेरेपी के जरिए हमें ये सिखाया जाता है। अब आज का जो न्यूरो साइंटिस्ट है वो भी ये बहुत अच्छी तरह से एक्सप्लोर कर चुका है। हमारे ब्रेन के अंदर अलग-अलग सेंटर्स दिखाए हैं। कुछ थिंकिंग के सेंटर होते हैं, कुछ प्लानिंग एंड डिसीजन मेकिंग के सेंटर होते हैं, कुछ फीलिंग्स के केंद्र है गहराई में, डीप ब्रेन में। हमारा व्यवहार के लिए कुछ सेंटर होता है, नॉलेज स्टोर होता है, यहाँ पर एक लार्ज एरिया होता है, ग्नोस्टिक एरिया, वहाँ पर हमारा ज्ञान सब स्टोर हुआ है। तो अलग-अलग ये डिफरेंट एरियाज बताए गए हैं और न्यूरोसाइंटिस्ट अलग-अलग सर्किट बताते हैं। ये न्यूरोनल पाथवेज डेमोन्स्ट्रेट किए गए हैं experimentally that there is a pathway for impulsive reaction. ये फीलिंग से बिहेवियर का सीधा एक पाथवे है जो बाय बर्थ होता है और वही हम जनरली यूज करते हैं। इम्पल्सिव रिएक्शन हो जाते हैं इससे। और दूसरे सर्किट्स भी धीरे-धीरे जैसे जैसे हम बड़े होते हैं बनते हैं, वो थॉटफुल मैच्योर रिस्पॉन्स के पाथवे होते हैं जो ज़्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं और उसके अंदर बहुत सारे न्यूरॉन्स पार्ट लेते हैं। तो अलग-अलग प्रकार की साइकोथेरेपी से या ऐसी जो टेक्निक्स है Self-Hypnosis वगैरह, उससे हम वो जो लॉन्गर एंड कॉम्प्लिकेटेड पाथवे है वो यूज़ करने का, उसका उपयोग करने का हम सीखते हैं। तो ये पहले टॉपिक में मैंने आपको बताया कि मनुष्य के जीवन के जो सात संबंध के क्षेत्र है, इसमें जो भी सिचुएशंस आती है तो हर एक वो परिस्थिति हमारे लिए एक अवसर है, एक अपॉर्चुनिटी है for learning to go in more mature way of responding to the situation rather than reacting through our emotions. Okay, अब हम चलते हैं दूसरे टॉपिक में, मनुष्य का मन। यहाँ जो स्कल के अंदर होता है वो ब्रेन होता है, एक स्ट्रक्चर है हमारा फिजिकल ऑर्गन, और ये ब्रेन के द्वारा कुछ कार्य होते हैं, कुछ फंक्शंस होते हैं। Some of these functions of the brain, they are known as mind. Hmm? तो माइंड एक फंक्शनल एंटिटी है, ब्रेन स्ट्रक्चरल एंटिटी है। अब psychologists compare mind with an iceberg. In an iceberg, we know there is only tip, tip seen from the outside. Larger part of the iceberg is underwater. We don't see it from outside. तो ऐसे ही जो थॉट्स, जो फीलिंग्स, जो डिजायर हम फील करते हैं, हमें अनुभव में आता है, वो हमारा conscious mind कहलाता है। And it is hardly 10%, just like the tip of the iceberg. लेकिन इसके पीछे अंदर बहुत कुछ चल रहा होता है जिसके बारे में हमें खुद पता नहीं होता है, उसको subconscious mind कहते हैं।
अब ये subconscious mind एक बहुत बड़ा स्टोर हाउस है। स्टोर हाउस के जिसके अंदर लाखों करोड़ों प्रोग्राम्स होते हैं, just like programs in computer. In programs को साइकोलॉजी में फ्रेम्स ऑफ रेफरेंसेस कहा जाता है या स्कीमा कहा जाता है, साइकोलॉजिकल स्कीमा। ये वास्तव में हमारी मान्यताएं होती है, बिलीफ्स होती है और शास्त्र में इनको संस्कार कहते हैं। Now from where this programs come? These programs are created by our experiences, information and imagination. जन्म से लेकर आज तक जितने भी अनुभव हुए हैं वो सारे अनुभव हमारे मन में कोई न कोई इम्प्रेशन छोड़ के जाते हैं। तो वो जो इम्प्रेशन है सारे एक्सपीरियंसेस की, वो हमारे प्रोग्राम बन जाते हैं। जो इंफॉर्मेशन हमें मिलती है, जो कल्पनाएं मन में होती है, वो भी मन के अंदर इनकी इम्प्रेशंस छोड़ के जाते हैं और वो सारे हमारे प्रोग्राम्स बनते जाते हैं। अब होता क्या है कि जब भी कोई सिचुएशन को हम फेस करते हैं तो वो सिचुएशन के साथ में रेलेवेंट जो प्रोग्राम होता है वो एक्टिवेट हो जाता है और उस प्रोग्राम के आधार पर मन हमारा इस परिस्थिति का मूल्यांकन करता है। There will be appraisal of the situation on the basis of our own subconscious program, and that appraisal will give rise to thoughts and feelings. Thoughts and feelings will give rise to our behavior and biological processes also. तो इस तरह से अगर हमें विचारों में, भावनाओं में, व्यवहार में परिवर्तन लाना है, चेंज लाना है, तो मात्र हमने समझ लिया या इवन संकल्प कर लिया वो इनफ नहीं है, पर्याप्त नहीं है। Because understanding and resolution are the functions of conscious mind. तो ये अंडरस्टैंडिंग एंड रिजोल्यूशन को हमें सबकॉन्शियस के अंदर रखना है। We need to imbibe it in our psyche. इसको आत्मसात करना है। तो फिर नया प्रोग्राम सबकॉन्शियस बना देता है और उसके बाद जब नया प्रोग्राम हमारे पास अंदर है तो वही परिस्थिति में अब conscious mind के लिए चॉइस है। There is unhealthy old program and healthy new program, both are available. तो नेचुरली हमारा conscious mind ये हेल्दी प्रोग्राम का ही यूज करेगा और इसका जब उपयोग होगा तो हमारे विचारों में, भावनाओं में, व्यवहार में और काफ़ी हद तक अंदर की जो बायोलॉजी है इसमें भी परिवर्तन आ सकता है।
और Self-Hypnosis की जो स्थिति है उसमें ये संभव होता है कि हम हमारे conscious से subconscious के साथ कम्युनिकेट कर सकते हैं, तो नए प्रोग्राम हम उस स्थिति में बना सकते हैं। अब ये नए प्रोग्राम सबकॉन्शियस में बनाने के लिए हमें एक पूरी प्रक्रिया, प्रक्रिया में से पसार होना होता है। इसके अंदर दो पहलू है। First we need to prepare our mind and then we can do programming. Programming में again we need to know two things कि मुझे क्या प्रोग्राम करना है और कैसे करना है। As far as the contents of the program are concerned, again general programming होता है और स्पेसिफिक होता है। जनरल प्रोग्रामिंग सबके लिए समान एक जैसा होता है, जो हमें ओवरऑल अपलिफ्टमेंट करता है, हमारा फिजिकल, मेंटल, सोशल हेल्थ को ओवरऑल अच्छा बनाने के लिए वो प्रोग्राम होता है। और स्पेसिफिक प्रोग्राम हमारी जो स्पेसिफिक समस्याएं होती है, जो प्रॉब्लम होते हैं फिजिकल, मेंटल या इंटरपर्सनल रिलेशनशिप के, उनके लिए ये स्पेसिफिक प्रोग्राम हमें मदद करता है। ये सबका अलग-अलग होता है। अब जनरल हो या स्पेसिफिक, सबकॉन्शियस में हम डायरेक्टली भी रख सकते हैं और इनडायरेक्टली भी रख सकते हैं। दो डायरेक्ट टेक्निक होती है, एक वर्बल सजेशंस या ऑटो सजेशंस कहलाता है और दूसरी टेक्निक है सेंसरी इमेजरी कंडीशनिंग। और दो इनडायरेक्ट टेक्निक होती है, एक पर्सनल सिंबल और दूसरा डायनेमिक इमेजिनेशन। हमारा जो holistic stress management and self development एक कोर्स है, इसके अंदर ये सारी टेक्निक प्रैक्टिकली थ्रू एक्सपीरियंसेस सिखाई जाती है और उसकी गहराई से थियरी भी मैं आपको बताता हूँ। चाहे आपका जनरल कोई प्रोग्राम करना है आपको या आपकी जो स्पेसिफिक समस्या है वो समस्या को आपको सुलझाना है, तो ये पूरा ही वो comprehensive holistic stress management and self development workshop में हम सीखते हैं। आइए यहाँ पर हम अब मन को कैसे प्रिपेयर करना है उसके बारे में कुछ बातें करते हैं। मन को प्रिपेयर करने की जो टेक्निक है उसके तीन स्टेप्स हैं। पहला स्टेप है ब्रीथिंग अवेयरनेस, सांस की सजगता। इसको माइंडफुलनेस मेडिटेशन भी कहते हैं। दूसरा स्टेप है प्रोग्रेसिव मस्कुलर रिलैक्सेशन।
क्रमिक स्नायु शिथिलीकरण, इट्स जस्ट लाइक शवासन। और तीसरा स्टेप है इमेजिनेशन, कल्पनाएं। जब हम सीक्वेंशियली ये तीनों स्टेप करते हैं तो मन की एक स्थिति बन जाती है, एक स्टेट ऑफ माइंड बनता है, जो ट्रांस स्टेट या सेल्फ हिप्नोटिक स्टेट या उसी को हम मेडिटेटिव स्टेट कहते हैं, ध्यान की स्थिति बन जाती है। Relaxation of the body. When the mind is relatively relaxed, then only the conscious can communicate with the subconscious. But when we try to relax the mind, mind will become tense because that try, that effort itself will create tension. Hmm? So harder you try to relax your mind, more tense your mind is going to be. कोशिश करके मन को हम शांत नहीं कर सकते, वो कोशिश ही तो मन में तनाव पैदा कर देती है। But there is a principle which says, in a relaxed body, a tense mind can never exist. So when we relax the body, the mind will automatically follow. So that's the significance of body relaxation. And the third step, imagination. Imagination is the language of subconscious mind. The language of conscious mind is logic, and subconscious uses imagination for processing the contents. तो कॉन्शियसली जब हम कुछ कल्पनाएं शुरू करते हैं, इमेजिनेशन शुरू करते हैं, तो वो सबकॉन्शियस की भाषा होने की वजह से subconscious become more receptive when we start imagining something. So in a sequence, when these three steps are done, a state of mind is achieved that is called hypnotic state, trance state, and in that state, from your own conscious mind, you can communicate with the subconscious mind. तो यहाँ पर अब नेक्स्ट वीडियो में आपको ये ब्रीथिंग अवेयरनेस करने के लिए मैं गाइडेंस दूंगा और वो मेरे गाइडेंस के थ्रू आप ब्रीथिंग अवेयरनेस का अनुभव करेंगे। वो एक मेडिटेटिव टेक्निक आप सीखेंगे उसके द्वारा। ये ब्रीथिंग अवेयरनेस मन को तैयार करने में तो काम आता ही है, conscious to subconscious communication bridge create करने में ये काम में आता है, क्योंकि नॉर्मली ब्रीथिंग सबकॉन्शियस के द्वारा कंट्रोल होता है, अपने आप चलता रहता है। हमें सोचना नहीं पड़ता है कि let me breathe in, let me breathe out, it is automatic. लेकिन अगर हम चाहे तो हमारे ब्रीथिंग को कॉन्शियसली हम कंट्रोल कर सकते हैं। I can take deep breath, I can breathe fast और ब्रीथ स्लो। तो ये जो मैनिपुलेशन हम कर सकते हैं कॉन्शियसली, ऐसा मैनिपुलेशन हमारे हार्ट के अंदर, स्टमक के अंदर या कहीं पर भी दूसरे बायोलॉजिकल ऑर्गन के अंदर नहीं कर सकते हैं। तो breathing has got a dual control, conscious और सबकॉन्शियस दोनों का कंट्रोल है। इसके लिए जब हम उसके ऊपर हमारी अवेयरनेस को रखते हैं ब्रीदिंग के ऊपर, तो कॉन्शियस टू सबकॉन्शियस एक कम्युनिकेशन लिंक एक्टिवेट हो जाती है, एक, एक संपर्क का सेतु बन जाता है। लेकिन इसके अलावा जब आप रेगुलर ब्रीदिंग अवेयरनेस की प्रैक्टिस करेंगे, दिन में दो बार पाँच-पाँच मिनट भी अगर आप करोगे तो दो तीन हफ्ते में ही there will be increase in your concentration. Concentration improve करने में ये बहुत अच्छी टेक्निक है। दूसरा, इसके द्वारा आपका मन वर्तमान में जीने का सीखता है, living in present. It's a very good technique for that. तीसरा है, it's a good technique for induction of deep sound and healthy sleep. जब आपको सो जाना है अपनी नॉर्मल स्लीपिंग पोजीशन में आंखें बंद करके ब्रीथ अवेयरनेस करते करते सो जाएंगे, स्लीप की क्वालिटी अच्छी बनेगी, deep and sound healthy sleep होगी। और एक और भी इसका उपयोग है, इमीडिएट हैंडलिंग ऑफ स्ट्रेस। जब भी मन में तनाव है, टेंशन है, गुस्सा है, घबराहट है, थोड़ा सा दो पाँच मिनट का टाइम निकाल के ब्रीथिंग अवेयरनेस कर लो, माइंड विल कूल डाउन. तो ये सारे उसके और भी उपयोग है। नेक्स्ट जो रिकॉर्डिंग है उसका उपयोग करके आप अब ब्रीथिंग अवेयरनेस प्रैक्टिकली करेंगे। ये करने के लिए आपको शांत कमरा जहाँ पर डीम लाइट हो वहाँ करना है, आराम से बैठना है। सॉफ्ट चेयर के ऊपर, सोफा के ऊपर या रिक्लाइनर के ऊपर आप बैठ सकते हो, या you can lie down also, late के भी कर सकते हैं आप। और ये ऐसी कोई भी टेक्निक जब हम करते हैं, ध्यान की, मेडिटेशन की टेक्निक, तो ये बहुत नेचुरल है कि थॉट्स आते हैं, अलग-अलग विचार आते हैं। नाउ ये जो थॉट्स आते हैं तो इनको आपको रोकना नहीं है, इनके साथ फाइट नहीं करना है। थॉट्स को हैंडल करने की कुछ टेक्निक होती है। तो ये अनुभव के दौरान ही मैं आपको ये विचारों को कैसे आप हैंडल करोगे उसके लिए एक टेक्निक भी सिखाने वाला हूँ। तो इस तरह से आप नेक्स्ट रिकॉर्डिंग का उपयोग करके ब्रीथिंग अवेयरनेस करिए। All the best for your experience of breathing awareness. Okay.